नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे बारह राशियों के बीच में दूसरी राशि वृष राशि के बारे में। वृष राशि के लोग 2024 में क्या हासिल करेंगे और क्या उपलब्धियाँ इनको 2024 में प्राप्त होगी। वैसे तुम वृष राशि के लोग बेहद शांत होते हैं और सिर्फ अपने आप में ही खोए रहते हैं। तो आज हम सबसे अनमोल राशि वृष राशि के बारे में बताएँ कैसा रहेगा दो हज़ार चौबीस। वृष राशि के जातकों का सफलता कब मिलेगी और किस महीने में मिलेगी? व्यापार और नौकरी के लिए दो हज़ार कैसा रहेगा वृष राशि के जातकों के लिए? दोस्तों तो ना देर करते हुए अब हम आपको वृष राशि के बारे में बताते हैं और सभी बहुमूल्य प्रश्नों पर बात करेंगे। तो आइए चलो जानते हैं। वृष राशि के व्यक्ति व्यावहारिक, स्थायी और विश्वसनीय होते हैं। जिंदगी इनके सामने जैसी आती है, ये उसी के हिसाब से अपने लक्ष्य की ओर लगातार आगे बढ़ते जाते हैं, लेकिन इनकी चाल धीमी रहती है। इनकी ताकत, इनका स्थायित्व, ईमानदारी और कड़ा संकल्प होता है। इन्हें अपने मार्ग से डिगाने या इनका ध्यान भटकाना बहुत कठिन होता है। अब जानते हैं साल की दस बढ़ी भविष्यवाणी के बारे में। ए, साल की शुरुआत में ही देवगुरु बृहस्पति आपके द्वादश भाव में मार्गी हो जाएँगे। देवगुरु आपके अष्टम और लाभ स्थान के स्वामी होकर विदेश भाव में मार्गी हो जाएँगे। इससे न सिर्फ आपकी सेहत में सुधार होगा, बल्कि आपके बढ़ाते खर्चों पर भी लगाम लगने वाली है। इसके अलावा आपके जीवन में जो रुकावट आ रही थी वो भी अब दूर होना शुरू हो जानी है। इसके अलावा विदेश में काम कर रहे जातकों को भी लाभ होने की पूरी संभावना दिखाई दे रही है। दो, आपकी कुंडली में इस समय देवगुरु बृहस्पति विपरीत राजयोग बना रहे हैं। अष्टम भाव के स्वामी होकर मई के महीने तक उनका गोचर आपके द्वादश भाव में होगा। इस प्रभाव से आपको विपरीत राजयोग के परिणाम प्राप्त होंगे। अगर आपको कोई कानूनी समस्या आ रही थी तो अब उसका समाधान नए साल में आपको मिलने वाला है। नए साल में आपको गुरु के प्रभाव से आकस्मिक धन की प्राप्ति हो सकती है। गुर विधाओं में आपकी रुचि बढ़ सकती है। तीन, साल 2024 के शुरू के चार महीने की बात करें तो आपके द्वादश भाव में विराजमान गुरु पर शनिदेव की तीसरी दृष्टि आ रही है। ज्योतिष के नियम के अनुसार यह आपके लिए बेहद शुभ योग कहा जा सकता है। द्वादश भाव एक नई शुरुआत का भाव है। ऐसे में गुरु और शनि दोनों का इस भाव पर प्रभाव जीवन को एक नई दिशा देने का काम कर सकता है। एकांत में स्वयं को ले जाकर जब आप लक्ष्यों का अवलोकन करेंगे तो उन्हें प्राप्त करने का रास्ता भी दिखाई दे जाएगा। चार, इस साल राहु महाराज पूरे वर्ष आपके एकादश भाव में विराजमान रहने वाले हैं। राहु देव को आज के समय में सबसे प्रबल भौतिकता का कारक माना जाता है। ऐसे में ऐसा माना जा सकता है कि पूरे वर्ष भर आपको न सिर्फ अच्छा लाभ प्राप्त होगा, बल्कि धन की आवक भी अच्छी होगी। इस साल आपके भाई और आपके मित्र भी आपके सहायक सिद्ध होंगे। राहु की कृपा से राजनीति में सक्रिय रूप में काम कर रहे जातकों को उच्च पद की प्राप्ति संभव दिखाई दे रही है। पांच, देवगुरु बृहस्पति और उच्च के सूर्य की युति बारह वर्षों में एक ही बार होती है। ऐसे में चौदह अप्रैल को जब द्वादश भाव में सूर्य गुरु की युति होगी तो एक राजयोग का निर्माण होगा। ऐसे में इस समय इस युति के आपको शानदार परिणाम प्राप्त होंगे। ऐसे में आपको भाग्य की कृपा से बड़ी संपत्ति प्राप्त हो सकती है, कोई बड़ा पद प्राप्त हो सकता है, विदेश में व्यापार की संभावना पनप सकती है। इसके अलावा आपको अपने अच्छा पारिवारिक सुख भी मिलने की उम्मीद है।
छह मई 2024 में देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपके लग्न भाव से ही होगा। आपके लग्न में ही गुरु का गोचर शुभता देने वाला कहा जा सकता है। इस गोचर के कारण आपके जो सोचे हुए काम है वो पूरे हो जाने हैं। देवगुरु की कृपा से आपको भाग्य का साथ मिलेगा। देवगुरु 12 साल बाद आपके लग्न में आकर समाज में मान सम्मान और लाभ देने वाले हैं। आपकी काफी समय से जो परेशानियां चली आ रही थीं वो भी खत्म हो जाएगी और हर तरफ से अच्छी खबर मिलेगी। देवगुरु मई के महीने के बाद आपके लग्न पर गोचर कर पंचम पर दृष्टि डालेंगे और उस भाव में पहले से केतु विराजमान है। ऐसे में आपको आपकी संतान की ओर से गर्व करने का मौका मिल सकता है। यह समय सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे जातकों के लिए भी बेहद शुभ रहने वाला है। छात्र वर्ग को अपनी पढ़ाई में अच्छी सफलता मिलने के योग्य है। वही प्रेम से जुड़े मामलों में भी देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके लिए लाभ।